दूसरे चरण के मतदान को लेकर DGP prashant kumar ने कहा है कि प्रदेश में सभी 8 सीटों पर शांतिपूर्वक तरीके से मतदान कराए जा रहे हैं। Bulandshahr में फर्जी वोटर पकड़े जाने पर उन्होंने कहा कि सभी गिरफ्तार किए गए और पूछताछ जारी है।
आज द्वितीय चरण का मतदान प्रदेश के नौ जनपदों के संपन्न हो रहा है, जिसमें कि आठ पार्लियामेंट्री कंस्टिट्यूएंसीज हैं। सुबह सात बजे से ही मतदान शुरू हुआ है और अभी तक के सूचना के अनुसार कहीं कोई अप्रिय घटना की सूचना नहीं है। कुछ जगहों पे फर्जी जो पहचान पत्र हैं वो Bulandshahr ज़िले में कुछ लोग पकड़े गए हैं, उनके वेरिफिकेशन कराया जा रहा है। में भी किसी तरह की कोई दुर्व्यवस्था या हिंसा इत्यादि नहीं हुई थी और मुझे पूरा विश्वास है कि आने वाले चरणों में भी हम लोग जिस तरह से यहाँ का इतिहास रहा है, किसी तरह की कोई अप्रिय घटना नहीं होने दी जाएगी और चुनाव आयोग की अपेक्षाओं के अनुसार चुनाव हिंसा रहित और शांतिपूर्ण तथा निष्पक्ष तरीके से संपन्न कराया जाएगा।